और मेरा नाम है aman trivedi। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक, एक अलग टॉपिक के बारे में जो कि थोड़ा पढ़ाई से हटकर है बट बहुत ज़रूरी है आज के इस समय में। रीज़न इसका ये है कि आप सभी को पता है आपका SSC CGL 2019 का जो रिजल्ट एग्जाम है वो कंडक्ट हो चुका है। आप सबको पता है SSC has conduct CGL 2019 examine sorry SSC has conduct CGL 2019 examination और सीजीएल 2018 के सारे ही चरण हो चुके हैं। सीजीएल 2019 का इन्होंने प्री कंडक्ट यानी टीयर वन कंडक्ट करा लिया है, ठीक है। तो सीजीएल 2018 का सब कुछ हो चुका है, सीजीएल 2019 का टीयर वन कंडक्ट हो चुका है। And now what we wait, what we want is result, ठीक है। तो आप सबको पता है हमें क्या चाहिए, रिजल्ट। तो इसी को देखते हुए we have decided to, to do a massive Twitter campaign, जहां पर आप सब लोग पार्टिसिपेट करेंगे एक Twitter कैंपेन में। आपको कुछ नहीं करना है, कहीं बाहर नहीं जाना, सिंपली आपको घर पे बैठना है और अपने मोबाइल को हाथ में लेकर अपने Twitter अकाउंट से कुछ ट्वीट्स करने हैं जिस जो कि आप अपने हक के लिए, आप अपनी लड़ाई में पार्टिसिपेट करने के लिए करेंगे। देखिए पूरी बात क्या है इसको समझ लेते हैं। देखिए आप सबको पता है SSC ने एक नोटिस जारी किया था, <clears throat> ठीक है, SSC ने एक नोटिस जारी किया था 4 मई को, और जब लॉकडाउन 3 हुआ था उन्होंने कहा था कि लॉकडाउन की वजह से, पैंडेमिक की वजह से काम नहीं हो पा रहा है, तो ये जो एग्जाम्स हैं ये सारे के सारे इफेक्ट हुए हैं। तो उन्होंने कहा कि एग्जाम की जो डेट्स हैं वो हम एटलीस्ट 1 मंथ एडवांस में बताएंगे। उसके बाद ये कहते हैं dates of examination will be announced at least 1 month in advance, ठीक है। Annual calendar of the examination will be reviewed in the light of the decision of government with regard to the lifting of restrictions of lockdown across the country. Fresh dates ये तभी बताएंगे पैंडेमिक जब आपका लॉकडाउन हट जाएंगे। और उसके बाद उन्होंने कहा कमीशन इस रिव्यू, इस, इस नोटिस को रिव्यू करेगा 18/5/2020 यानी कि 18 मई को। आ, आप सबको पता है 18 मई को इन्होंने रिव्यू करने को कहा था और आप सभी को पता है आज की तारीख क्या है, मई 20। और क्या SSC की तरफ से कोई भी रिस्पॉन्स आज की तारीख में आया है? तो जवाब है नहीं। यानी कि SSC ने अपना स्टैंड अभी तक क्लियर नहीं किया हुआ है कि वो क्या चाहते हैं और क्या कुछ उनका रिजल्ट होने वाला है, क्या उनका रिस्पॉन्स होने वाला है और कब हमारे रिजल्ट आएंगे, कब वो डेट्स आएंगी, कब हमारी आंसर कीज का रिजल्ट आएगा। तो हमें एक तरीके से पूरी तरीके से डार्क में, अंधेरे में आके छोड़ दिया है, आपको पता है जैसा कि। तो हमारी डिमांड सिंपल सी यही है कि SSC अपना स्टैंड क्लियर करे, आप हमें ये बताए कि आपका एग्जाम कब कंडक्ट होगा, क्या डेट्स होंगी। और देखिए ऐसा नहीं है कि लॉकडाउन है तो ऐसा नहीं है कि काम नहीं हो सकता है। देखिए आप सभी को पता है आईबीपीएस ने क्या किया है, आईबीपीएस ने हाल ही में अपने सारे रिजल्ट्स कल ही डिक्लेयर किए हैं। तो आईबीपीएस अगर ऐसा कर सकता है तो SSC क्यों नहीं कर सकता है? जरूरी नहीं है कि सारे काम ऑफिस आकर ही हों, आपका वर्क फ्रॉम होम भी हो सकता है और कुछ काम ऑफिस से भी हो सकता है। एटलीस्ट जो भी है कम से कम अपनी बात को क्लियर तो करें। इस तरीके से ढीला ढवाली करना और अपनी बात को क्लियरली ना बताना ये बहुत ही गलत है, जिसकी वजह से हम ये चाहते हैं कि आप एक Twitter कैंपेन करें और इसके SSC को प्रेशर बनाएं, SSC पे प्रेशर बनाएं कि वो हमारे रिजल्ट को, हमारी बात को जल्दी से करें।
तो हमारी डिमांड्स क्या क्या हैं सिंपली, एक तो सबसे पहली डिमांड ये है कि आप जैसे कुछ लोग को पता होगा कि एक यूएफएम का इशू है। यूएफएम का इशू क्या है आपका? यूएफएम का मतलब हो जाता है, SSC का कहना है अनफेयर मींस कि आप अपने एग्जाम की कॉपी में जो एसएससी टीयर 3 की कॉपी है उसमें आप अपना नाम नहीं लिख सकते, कोई भी इमेजिनरी नाम नहीं लिख सकते वगैरह वगैरह उन्होंने लिखा कहा था, जिसकी वजह से कई सारे बच्चों को उन्होंने रिजेक्ट कर दिया था। तो ये जो है इस इशू को बहुत ही जल्द से जल्द वो रिजॉल्व करें, हमारी ये डिमांड है। इसके अलावा SSC अपना उस पर स्टैंड क्लियर करे कि वो क्या चाहते हैं। हमने अपनी डिमांड्स वहाँ पे बहुत बार रख दी हैं, बहुत बार हम Twitter कैंपेन कर चुके हैं, आप सबको पता है, आप लोग कर चुके हैं। यहाँ पे हम का मतलब SSC एस्पायरेंट्स हैं, ठीक है, पर्सनली मत लीजिएगा कि मैं हम बोल रहा हूँ, मतलब SSC एस्पायरेंट्स। SSC एस्पायरेंट्स अपनी बात को बहुत बार क्लियरली रख चुके हैं, लेकिन उन्होंने कोई भी क्लियर जवाब नहीं दिया है। तो हम ये चाहते हैं कि SSC जल्द से जल्द सीजीएल 2019 का टीयर 1 का रिजल्ट डिक्लेयर करे, SSC CGL 2018 का फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर करे और without imaginary UFM, imaginary UFM की बात को माना जाए और बिना उसके रिजल्ट को डिक्लेयर किया जाए, और एग्जाम कैलेंडर को पब्लिश करें जिससे रिजल्ट स्टेटस को पब्लिश करें, जिससे हमें फ्रेश डेट्स पता चल पाए कि एग्जाम कब होगा, क्या कुछ रिजल्ट होगा। तो अपनी एटलीस्ट पिक्चर को क्लियर करें, हमें इस तरीके से अंधेरे में ना छोड़ें। तो आपको बेसिकली करना क्या है, आपको एक Twitter कैंपेन कल चलाना है सुबह 11 बजे, ठीक है, दोपहर में, सुबह सुबह 11 बजे तक, दोपहर ही हो जाता है आजकल, तो सुबह 11 बजे आपको क्या करना है, SSC results without imaginary UFM, इस हैशटैग को आपको यूज करना है। इस हैशटैग के साथ में आपको अपनी डिमांड को Twitter पे रखना है। टाइम क्या होगा, 11 बजे सुबह का, और कल यानी 21 मई को आपको ये करना है। मैं भी अपनी Twitter आईडी से ट्वीट्स करूंगा, एट amantrivedi4, ये मेरी Twitter आईडी है, आप फॉलो कर सकते हैं चाहें तो। एनीवेज आप Twitter कल जरूर ट्वीट करिएगा Twitter पे जाकर और अपनी डिमांड को रखिएगा। क्यों कर रहे हैं हम ये? क्योंकि SSC अपना स्टैंड क्लियर नहीं कर रही है कि वो रिजल्ट कब डिक्लेयर करेंगे, एग्जाम हमारा कब होगा, तो एटलीस्ट हमें फ्रेश डेट्स बताए। आप में से कुछ लोग हो सकता है कहें कि सर कोविड चल रहा है, पैंडेमिक चल रहा है, इसकी वजह से SSC ऐसा नहीं, एग्जाम कैसे हो सकता है। बिल्कुल हम मानते हैं आपकी बात, लेकिन आप सभी जानते हैं आईबीपीएस ने अपना एग्जाम कंडक्ट कराया, यूपीएससी ने आज ही अपना स्टैंड क्लियर किया। तो अगर ये संस्थाएं अपना वो एग्जाम रिजल्ट डिक्लेयर कर रही हैं, रिजल्ट डिक्लेयर करने के लिए तो आपको बच्चों को नहीं बुलाना है ना, रिजल्ट डिक्लेयर करने के लिए तो आपको काम करना है, यानी कि आप काम नहीं करना चाहते हैं, आप बेवजह चीज़ों को डिले करना चाहते हैं। तो ये जो तरीका है, ये जो रवैया है, ये काफ़ी गलत है। तो इस रवैये के अगेंस्ट हमें कल बात करना है और इस रवैये पर ही हमें कल आपको आ, अपना अपनी डिमांड्स को रखना है Twitter पे, ठीक है। कुछ खास आप कुछ बहुत मेहनत नहीं है, सिर्फ आपको थोड़ा सा आधा घंटा एक घंटा देना पड़ेगा और कुछ ट्वीट्स करने पड़ेंगे। कोशिश करिएगा कि ज़्यादातर ट्वीट्स आपके फ्रेश ट्वीट्स हों, ठीक है। ट्वीट कैसे करते हैं, सिंपल है, आज डाउनलोड कर लो, दो तीन बार ट्राई करोगे आप खुद सीख जाओगे। बस इस हैशटैग को यूज करना और इसके साथ साथ आपको कोई एक फ्रेश ट्वीट लिखना है और थोड़ा सा आप कोशिश करिएगा क्रिएटिव होने की। जैसे इस तरीके के आप मीम टेम्पलेट्स यूज कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको ये सिंपली कुछ मीम टेम्पलेट्स मैं आपको यहाँ पर शो कर देता हूँ, जिससे आप आइडिया लगा सकते हो कि किस तरीके के आप मीम्स बना के आप अपनी डिमांड्स को रख सकते हो और थोड़ा सा क्रिएटिव होने की कोशिश कर सकते हो, ठीक है।
तो ये सारी चीज़ें आप आप चाहो तो इन मीम्स को भी यूज़ कर लीजिएगा। कल मैं आपको ये टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा, आप इन्हें यूज़ कर सकते हो और इनका अपनी डिमांड्स को रख सकते हैं, ठीक है। <clears throat> आईबीपीएस ने अपना रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया बट SSC नहीं कर रही है, ठीक है। So use these templates and press your demand on Twitter and demand your rights, क्योंकि देखिए आई डोंट नो कि क्या SSC का रवैया है, क्या SSC चाहती है, लेकिन आपको उसके लिए अपना फाइट करना पड़ेगा, क्योंकि सफ़र इस सब के बीच कौन कर रहा है, हम सफ़र कर रहे हैं। तो हमें अपनी डिमांड्स को रखना है और SSC से रिक्वेस्ट करना है, SSC से uh, हमें अपनी रिक्वेस्ट करना है कि वो अपना स्टैंड क्लियर करे और जल्द से जल्द हमारी रिजल्ट्स को पब्लिश करे, जिससे कि आगे देखो जितनी जल्दी पिछला रिजल्ट पब्लिश होगा कहानी आगे बढ़ेगी। तो जल्दी से जल्दी रिजल्ट पब्लिश करें जिससे कि बच्चों का भविष्य अधर में ना लटके, ठीक है। इसके अलावा अगर आप Unacademy पे मुझे फॉलो करते हैं तो आप Unacademy पे मुझसे पढ़ सकते हैं। ये मेरा रेफरल कोड है, आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, AMANT। ये मेरा रेफरल कोड है जिसको यूज़ करके आपको टेन परसेंट Discount मिल जाएगा on all Unacademy plus courses. उसके बाद आप सभी बच्चों, सभी टीचर से पढ़ सकते हैं। बारह महीने का सब्सक्रिप्शन फिफ्टी फोर हंड्रेड का और छः महीने का subscription four three two zero rupees का मिल जाता है। उसके बाद आप सारे टीचर से पढ़ सकते हैं, डेडिकेटेड डाउट सेशंस ले सकते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं eight two double nine double one seven zero four two पे। मैं कोशिश करूंगा कि आपका जवाब जरूर दूं। तो मिलते हैं, अगला वीडियो आपका जल्द आएगा इसी चैनल पे। तब तक के लिए good bye, take care and have a good day. Thank you so much for watching, have a good day, take care, bye.